नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel first investment दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कल में कॉंसे स्टॉक्स में buy or sell करना है प्लस निफ्टी और और यह मैं आप लोगों बहुत बर बता चुकू है, मैं आपको एक बड़ दुबारा बता देता हूँ, यह देखे एक up move आई, एक से, यह एक up move आई, एक correction आया, एक up move आई एक retracement आया, तो जिस level से इसने cross करा ठाव वहीं पर ही रिक अउट करा ठीक है दुबारा इस लेवल पर breakout दिया तो दूबारा उपर गया जब दूबारा नीचे आया रिक टेस्ट करने तो एक्जाक्ट इसी फिर रिक टेस्ट अब फिर उपर गया इस लेवल को ब्रेक करा इस Deevle को ब्रेक करने के फिर एक हलका से retracement आया ठीक है अब दुबारा उपर जा रहा है तो previous high को break करा previous high को break करने के बाद जब दुबारा नीचे आता है और previous high पे ये पहले resistance का काम करता था था अब यहां support लेके उपर जाता है और फिर previous high को break करता है फिर support यहां लेता है फिर उपर जाता है तो ये इस ना शलिपा श्ताए महीं और आपा क sigu यह देख सकते हैं सिमिलर कुछ इस तरीकते कामन नहिंए यहां से दुबारे एक बॉइंग स्तार्ठ हो रही है मतलग इस अर्फीए साह को भी इंफीन कर सकते हैं और तो भी यह competitive trade करा है around 2887 तो आप यहांपर अपना by बना सकते हैं by अबभ बन सकते हैं around 2892 के ऐस्पास 2892 के असपास स्क्वी पर आप लोगी can garbage can bit me तो भी आप इसमें बाइनिशेट कर सकते हैं मेरा प्रॉबबली इंट्रेडे का टारगेट दस पंदरा रुपे ही होगा बट अगर लोग स्वेंग ट्रेड इसमें करना चाहते हैं तो वह भी कर सकते हैं अराउंड मेरा 300 प्लस 3000 प्लस टक के टारगेट सोंगे और यह मुझे लगता है प्रॉबबली अच्छीव कर सकते हैं नेक्स दोग आते हैं डॉक्टर रेडी पे या डॉक्टर रेडी पे आप देख सकते हैं कि अराउंड फॉर्टी टू हंड्रेट से हमने एक तीन दिन के अंदर एक स्टॉंग मुवमेंट देखी जो इस पर्टिकुलर लेव आप देख पा रहे हैं यह तीन चार दिन पर यह हजार पॉइंट प्लस तब ऊपर गई है उसके बाद हमने क्या देखा हॉल्ट कर रहा है यह देख रहे है एक स्ट्रेट मुवमेंट फिर एक चैनल के अंदर जा चुका है और आप क्या कर रहा है है इस चैनल के हायर रेंज पर ट्रीड कर रहा है और जैसी कल ब्रेक हो जैसी 50 200 का लेवल ब्रेक होगा तो एक अच्छी कासी बाइंग इसमें इनिशेट हो सकती है तो इसको भी एक ट्रेड लेकर चार सकते है इसपाटन को हम लोग क्या कहते है MS, we can promise तो टॉरेंट फार्मा भी आप यहां पर देख सकते हैं कि अराउंड 2300 के लेवल से यह अराउंड गया था हाल्ट करा यह देख पार है हाल्ट कर उसके बाद जाके ब्रेक आउट दिया है तो यह भी एक पॉजिटिव साइन है तो यहां पर आप लोग एक बाइनिशेट इस पर भी कर सकते हैं कल अगले दिन ब्रेक आउट दें अब आते हैं नेक्स टॉक पर हिंदुस्तान हिंद जो ट्रेड कर रही है मैं आपको यहां दिखाता हूँ यह देख सकते हैं लिग सकते कि आने डिंध बना रखा व्लू इस robust इक है तो यहां पर मेंग आई चैन्स compassionate यहां पर मेंग गई अर अब दुबारा नीचे आंगे तो मतलब अब यह लेबल कर चुकण वीऍक यह जिए होता है कन तो एक सेलिंग आ सकती है इस लेवल के नीचे और इसके लेवल के नीचे फिर अराम से यह 161 62 तक जा सकता है तो बिंदुस्तान पेटरोन नीम अगर 170 के नीचे जाता है तो आप लोग एक शॉट कर सकते हैं वरना आप लोग इसे ट्रेड मत करेगा बाइस एक नेक्स तो आते हैं आप जी अमर इंफ्रस्ट्रक्चर पे अगर मैं आप लोगों को जूम करके दिखाता हूं एक सिकेंड अब जी अमर इंफ्रस्ट्रक्चर पे आप दिखेगा इस लेवल से 28 रुपीज की पैटन में आप यह देख पा रहे हैं इस पैटन को क्या कहते हैं हेड इंफ यूडर पैटन यह कुछ इस तरीके का बनता है एक फॉल आई ठीक है एक फॉल आने के बाद यह क्या मनाता है एक head and shoulder pattern मनाता है और जब यह level break होता है तो यह अपने सीधा previous stop पे जाता है ठीक है क्योंकि यह reversal होता है reversal pattern इसे कहते है head and shoulder को तो एक reversal pattern होता है अब यहाँ पर एक यह जैसी breakout देगा 24 के level को 24.10 को तो वहाँ से breakout आ सकता है पहला level जो आ रहा है वो आ रहा है around 26 का और second target आ रहा है 28 का तो यह एक दिन में तो आएगा नहीं तो आप इसे hold करके चल सकते हैं अगर आप लोग शोई trade में interested है दूसरी बात भी आप यह आद देख सकते हैं एक strong movement आई यह hold कर रहा है यह देख रहे हैं यह flag type pattern मनावा है अब exact अपने higher range पर है तो जैसे यह कल ब्रेक होगा है वैसे यह buy initiate हो जाईए और यह भी अच्छा कासा profit दे सकता है तो यह 5 stocks ते भी recommendation थी अब आते है nifty bank nifty पर इसके जो भी targets होगे किस लेवल पर buy करना है वह सारा आप लोगो टेलीग्राम चैनल पर provided हो जाएगा तो अगर आप लोग टेलीग्राम चैनल पर हमारे join होना चाहते है तो नीचे description पर link है आप जाके join हो सकते है और हम लोग courses भी course भी provide हो रहा है हमारी तरक्की से और paid calls भी provide हो रही है paid calls मैं नहीं कहूंगा मैं उन calls को कहूंगा जो मैं buy कर रहा हूँ ठीक है तो आप लोग अगर interested है तो उसमें show कर सकते है या नीचे number दे रखा है अगर आप लोगों को interested है queries के लिए तो हम आपा contact कर सकते हैं अब आते है n 50 पर अगर मैं आप लोगों को बताओं तो सबसे पहला जो था 11,600 का जो की यह level था यह level देख रहे इस level के ऊपर मुझे नहीं लगता था कि यह cross करेगा but cross करा फिर cross करा फिर था यह level जो की important था जहां पर एक strong resistance था एक selling pressure आया था बहुत तेजी से तो वह level को भी break कर चुका है और अब उपर जाके इसने एक indecisive candle बनाई है ठीक है तो अब यह level देखें मैंने आपको क्या काता था कि resistance होता है तो वह एक बारी में break नहीं करता वह वेट करता है थोड़ा बहुत इसी level पे फिर break करता है बट अगर कोई resistance को सीधे movement से break कर दें और वह भी strong resistance को तो eventually वह break तो कर देगा बट वह false breakout होता है जब तक दो दिन तक उसके उपर यह sustain ना करें तो अब हमें wait करना है जब तक यह इस level के उपर कल closing नहीं देता है तब तक हम लोग कोई trade initiative नहीं लेंगे वरना इससाब से यहापर selling आ सकती है और दुबारा यह इस level तक आ सकता है तो wait करेगा क्योंकि strong resistance यह support को एक सीधी लाइन पर अगर यह break करता है तो वह false breakout काता है और वो इसके बहुत chances होते हैं कि वह दुबारा नीचे आ जाए तो इस पर आप लोगों को कलमें सला दूँगा कि अगर कल निफ्टी इस दोगों को बताओ तो यहां पर जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं इधर देखेगा यह जो टॉप था और यह जो बॉटम था जब मैंने Fibonacci retracement ड्रॉ करा तो यहां पर जो 61% जो golden retracement ratio होता है महां तक गया अपनी विक तक गया उसके बाद दुबारा नीचे आके closing दे द तो अब हमें देखना है कि कल यह momentum कहाता करता है. अब मैं इसमें buying initiate तभी करूंगा जब 23333 के ऊपर जाके close करता है जब तक इसके ऊपर जाके close करेगा, तब तक मैं यह buying initiate नहीं करूंगा और इसके ऊपर close नहीं करता हो, और यह इसलेट पर खुलता है, अगर यह open होता है, आप यहाँ देख सकते हैं 23,180, 23,170 के असपास तो एक शौट इनिशियेट कर सकते हैं 100 से 110 रुपे तक की मुमेंट्स आपको इसमें अराम से मिल सकती है इंट्रेडे में और उसके बाद आप जादा होल्ड करके मत बैठिएगा वरना वायर चार्ट से अगर रिकवरी आई त तो यह थी आप महारी आज की अनालेसे अगर आप लोग इंट्रस्टेड हैं अगर आप लोग नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलेगा तो मैं आप लोगों से मिलता हूं अगली वीडियो पे साइनिंग आप